holi का त्योहार यानी रंग, गुलाल, भांग और ठंडाई। holi के जश्न में कुछ ही दिन बाकी हैं और जल्द ही हम गुलाल के रंग में रंगने वाले हैं। बता दें, हिंदू मान्यताओं के अनुसार हर साल फागुन मास की पूर्णिमा तिथि के दिन holika dahan और इसके अगले दिन holi मनाई जाती है। इस साल holi का त्योहार 25 मार्च को मनाया जाएगा। इस कड़ी में हम आपको एक खास बात बताने वाले हैं। क्या आप जानते हैं कि holi के दिन कुछ चीज़ों की खरीदारी शुभ मानी जाती है? इससे जिंदगी में खुशहाली बनी रहती है। आइए जानते हैं ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ऐसी 3 चीजें जिन्हें खरीदने पर मां लक्ष्मी की असीम कृपा बरसती है। हिंदू धर्म में कछुए को पवित्र जीव माना जाता है। ऐसे में holi के दिन धातु से बने कछुए की खरीदारी करें और उसे घर के मंदिर में रखें। इस बात का ध्यान जरूर रखें कि कछुए की पीठ पर श्री यंत्र और कुबेर यंत्र जरूर बना हो। ज्योतिष शास्त्र इसके बारे में क्या कहते हैं, सुनिए।
जी, holi का त्यौहार मुख्यतः रंगों का त्यौहार कहा गया है और भारत में बड़ा प्रसिद्ध है कि यह त्यौहार सभी के लिए कहा कहा जाता है कि भगवान विष्णु भगवान के को समर्पित भी कहा गया है और लक्ष्मी जी को समर्पित कहा गया है तथा भगवान श्री कृष्ण के लिए भी समर्पित कहा गया है। अपन देखते हैं holi का महत्व अलग अलग जगह पर अलग अलग भगवान के विशेष क्षेत्र में मनाया जाता है। हमारे मालवा क्षेत्र में holi का त्यौहार भगवान प्रहलाद जी के उसमें मनाया जाता है, हिरण्यकश्यप और प्रहलाद के उसमें बनाया जाता है। और उसी प्रकार holi के दिन अपन देवी लक्ष्मी को प्रसन्नता के लिए भी कुछ कार्य कर सकते हैं। उसमें से कुछ कार्य है कि holi के दिन पंच धातु का कछुआ ला कर के घर में रखा जाए, उसका पूजन किया जाए, उससे देवी लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है।
हिंदू धर्म के अनुसार पिरामिड धन को चुंबक की तरह खींचता है। पिरामिड की ये अद्भुत शक्ति पैसों की तंगी को खत्म करने में आपकी मदद कर सकती है। माना जाता है कि जिस घर या ऑफिस में पिरामिड रखा जाता है वहां धन लाभ के रास्ते अपने आप खुल जाते हैं। आप इस पिरामिड को holi के दिन घर में जरूर लाएं। ज्योतिष शास्त्र की क्या है राय, आइए जानते हैं।
पिरामिड जो आता है, जो कि चीनी शास्त्र में कहा गया है और अनेक मंदिर भी के शिखर आदि भी इस पिरामिड आकृति में देखे गए हैं। तो पिरामिड भी अपन घर में रख सकते हैं, इस जिससे देवी लक्ष्मी तथा धन आकर्षित होता है। इसलिए पिरामिड और कुछ अन्य वस्तुएं भी है जो है कि holi के दिन अपन ला सकते हैं, जिससे देवी लक्ष्मी की कृपा बनी रह सकती है।
वास्तुशास्त्र के अनुसार ये माना जाता है कि बैम्बू ट्री या बांस का पौधा सकारात्मक ऊर्जा यानी पॉजिटिव एनर्जी का सबसे अच्छा सोर्स है। holi से पहले अपने घर पर बैम्बू ट्री जरूर लाएं, इससे सारी नेगेटिविटी दूर हो जाती है। सुख समृद्धि के लिए ज्योतिष शास्त्र का क्या मानना है, आइए सुनते हैं।
बांस का पौधा अपन घर में लगा सकते हैं। उसमें यही याद रखें कि 7 से 11 ही डंडियाँ हो और अपने ड्राइंग रूम में रख सकते हैं। उससे देवी लक्ष्मी आकर्षित होती है और लक्ष्मी को आकर्षित करता है, इसलिए उसमें उससे धनवान धन आने की संभावना होती है। इसलिए बांस का पौधा लगाया जा सकता है।